हटेलो एब्रीवन कैसे हैं, आप लोग i hope कि आप सभी अच्छे होंगे कंस्टरिश निदुस्ट्रीश में कुछ अच्छा कर रहे होँगे एंजिनियर्स जब हम कलवर्ट की बात करते हैं, मल्टी सेल मानियब बृज़ की बात करते हैं के बारे में सुनते हैं तो जनाब आज के session में हम बात करेंगे कि share key में हम कौन से बार provide करते हैं कौन कौन से steel बार आते हैं उनको किस तरह से link किया जाता है उनकी fixing कैसे की जाती है ताकि आप उसका proper तरह से BBS बना सकें और इसके साथ-साथ हम ये भी डिसकस करेंगे कि जो हमारा CR की होता है उसको हम क्यों provide करते हैं कहां पर provide करते हैं उसकी drawing को हम कैसे read करते हैं ताकि आप proper तरह से उसकी bar vending schedule कर सकें तो जनाब मैं हूँ Sandeep Singh professional estimation and billing engineer और आप सभी engineers के लिए corporate tenure engineers में आप सभी का reinforced and institute for civil engineers के digital platform पर स्वागत करता हूं तो जनाब बने रही है हमारे साथ हम करते हैं अपने station को start तो आप screen पर देख सकते हैं हमिसा की तरह आपको एक multi cell minor bridge का drawing दिख रहा है आप यह देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि हमारी स्क्रीन पर आपको एक multi cell का diagnosis करेंग दिख रहा है तो जितने भी है कंलवर्ट्ग यह मिल रही होता है तो सबसे पहले हम समयस थे हैं कि हापका कि हुटा क्या है जो हमारा structure होता है उस structure की upstream side में और downstream side में आपका सेर्की प्रोवाइट करते हैं, जो कि आप एक आपका reinforce cement concrete का member होता है, जो कि आपका upstream दोनों साइडे मिल जाएगा, सेर्की का क्या function होता है, सेर्की आपकी structure को hold करके रखता है, जब भी rainy season में आपका water overflow होता है, या भी बहुत तेजी से आपका water का flow होता है, तो उस cases में बहुत सारा chances होता है, कि जो आपका structure है, वो भी पानी के साथ flow हो जाए, आप देखेंगे rainy seasons में, या फिर नॉन rainy seasons में, जब आपका किसी भी structure के थ्रोव आपका water pass होता है, लेकिन जब आपका rainy season आता है, तो water का flow बहुत तेज हो जाता है, आपकी flood आ रही होती होती हो, उस सम chances होते हैं, कि जो आपका structure हो पानी के साथ बहे जाए, तो पानी के साथ आपका structure ना बहे, उसको रोकने के लिए हम लोग क्या करते हैं, अब steam और downstream, दोनों साइड हम लोग share की provide करते हैं, जो कि आपके structure को hold करके रखता है, मैं अभी आपको drawing में दिखांगा, तो आपको पता लसके आएगा, उसका नहproduction देखेंगे कि हम इसमें steel बार्चों किस तरह से fix करते हैं, यह देख सकते हैं, इस तरह से हमसा road जा रहा है, यह हमरा road जा रहा है, इस तरह से और यह आपका, इस तरह से आपका road जा रहा है, और इसमें हमने यह structure बनाया हुआ है, यह हमने एक multi cell minor bridge बनाया हुआ है कि आप इस तरह से देख सकते हैं हमने यहां पर एक मल्टी सेल मैंने ब्रिज बनाया हुआ है यह देखेंगे यह हमारा मल्टी सेल मैंने प्रिज है कि और कुछ इस तरह से इसमें आपका वाटर फ्लो होगा सब्सक्राइब II इस तरह से इसमें waterfall होगा कि यह इससका upstream side है और यहां से इसकी downstream side है तो इसको ऀम क्या बोल रहें आप upstream side यह इसका upstream side है और यह क्या है Toh जो हमारा structure है उसकी आप upstream दौनों side में हम लोग क्या कर रहे हैं आपका share की provide कर रहा हैं तो इस तरह से आपको शेयर की पर साइब कर रहे हैं और यह व sır्क लोगेर कर रहे हैं चो token को रखेंगे रहेट सीजन में जब आपका flood आए तो उस case में आपका पानी की साथ साथ आपका instruction ना बैजाए तो आपको hold करने काम कर रहा है अभी मैं आपको इसका detail दिखाता हूँ जो हम इसका section कट करेंगे तो चीजें किस तरह से आपको दिखाई देंगे आप इसका इस तरह से section कट करिए फिर चीजों को देखिए कि चीजें किस तरह से आपको दिखाई देंगे अगर हम इसका इस तरह से section कट करें और इसको अगर हम यहां से देखने की कोसिस करें इस साइट से तो चीजें आपको किस तरह से दिखाई देंगे तो आप सेक्शन देख सकते हैं कि आपको सेर की किस तरह से दिखाई देगा तो यहां पर आप देख सकते हैं आपको यह share key का section दिया हुआ है जिसमें आपको proper detail में explain किया गया है share key के बारे में तो यहां पर देखेंगे जो आपका bottom slab होता है उस bottom slab के नीचे आपका share key आ रहा होता है यह हमारा क्या है bottom slab है जिसको आप raft बोलते हैं यह हमारा कलवर्ट और जो आपके multi cell minor bridge होते हैं उसका यह bottom slab जिसको आप raft बोलते हैं और यहां पर देखेंगे यह उसका PCC है यह प्लैन सीमेंट कॉंक्रीट है, इस तरह से यह हमारा प्लैन सीमेंट कॉंक्रीट आता है, यह हमारा प्लैन सीमेंट कॉंक्रीट है, जो कि आपका 150M ठिकनेस का है, यह हमारा PCC है, प्लैन सीमेंट कॉंक्रीट है, और यह PCC आपका राफ्ट का भी है, और आपका यह सेर की का भी है यह इस तरह से आपको PCC दे रखा है और यह PCC का डिटेल आपको इन्हों नहीं यहां पर दे रखा है आप देखेंगे यह आपका 150M थिक PCC है Plain Seamant Concrete Labeling Course जो कि हम Compacted Earth के ऊपर कर रहे हैं और जो आपका PCC है उसका जो projection होगा आपका raft के face से या फिर heat bottom can say face से आप बोलें तो आपको 150M दे रखा है अब यह जो बीच्क बाल कोर्चन है वह हमारा क्या चीर की हम इसको की बोल रहा हैं या हम से को को कि इसको हम स Dotisen वहां एक आपका ट्रापीजियम सब्सक्राइव मृत नौर्मलियर नापको रेक्टेंगल मृता है यह चीज आपके थ्रोव अट लेंध हो रही होगी, यह जो आपका share की अब आपको throughout लेंध प्रवाइड किया जाएगा, यह structure आपका इस तरimportant जाएगा तो जितना आपका जो आपका color white है या फिर जो आपके minor bridges हैं तो उतना ही length आपका share key का होगा इस तरह से चीज आपकी throw out length आपको देखने को मिल रही होगी जितना length आपका structure का होगा उतना ही length आपका ये share key का भी होगा तो इसको हम ये share की बोल रहे हैं जो की आपका bottom slider के नीचे आपको देखने को मिलेगा अब हम चलते हैं देखते हैं कि इसमें जो आपका steel reinforcement है उसको हम कैसे fix करते हैं ताकि हम इसका VBS बना सको तो हम इसको reinforcement के detail में आपको लेके चलते हैं ये देखें ये reinforcement का detail दे रखा है तो यहां पे देखेंगे आपको ये share की का proper detail दे रखा है ये पूरे structure का आपका reinforcement का schedule आपके देखेंगे यहां पे लिखा हुआ box reinforcement schedule पूरे आपका ये multi cell minor bridge का structure उसका reinforcement के schedule दे रखा है इसके आप bottom में आएंगे तो आपको पता चलेगा कि कि हाँ पे आपको ये share की दिया हुआ है share की का detail दे रखा है इसमें जो आप देखेंगे 28 और 29 नंबर बाहर है वो हमारे share की के हैं कैसा पता चला वो अभी आपको पता चलेगा कि हम कैसे बोल रहे हैं कि आपका share की का है तो यहां पे आप देख सकते हैं कि जो आपका 28 नंबर है और जो आपका 29 नंबर है वो आपका share की का reinforcement है जिसमें हम यह CS 1 प्रवाइड कर रहे हैं CS 1 बिल्कुल आपका plan बाहर है और इसका जो diameter है वो आपका 12 mm का है और जो आपका CS 1 बार है वो कितने नंबर है आपके 10 नंबर है means हम CS 1 बार 12 mm का 10 नंबर सो provide कर रहे हैं मतलब आपके 10 बार आएंगे बार आएंगे और यह आपका CS 2 है यह क्या है एक तरह से आपका ring है जिसको आप इस ती रह बोल सकते हैं इसका डाया भी आपका 12 mm है और इसकी जो spacing है अब आपको 200 mm center to center दे रखिए तो इस तरह से आपके दो बार हैं जो कि CS 1 और CS 2 अब मैं इसका आपको detail में ले चलता हूँ तो आप इसको अच्छे से feel कर पाएंगे कि किस तरह से हमारा बार आएगा तो अभी आप यहां पर देखेंगे detail आपको पते चलेगा CR की का इस तरह से यहां पर आपको CR की का detail दे रखा यह देखेंगे यहां पर आप देख सकते हैं कि जो आपका CR की का reinforcement है वो आपका Minster शुच्छ हमारा बाटम स्लब का ररेंगमेंट दे रखा है जैसे हमारा पूरा बाटम स्लक का रेंगमेंट की के साथ मैं है इस है कि इसमें पाली हुर्ष ले का दिर रखा है निए सेरेकी के साथ में आपव माँ बाहर है कि एक आपको 6 दे रखा यह आपको 7 बार दे रखा है यह आपका 8 है यह आपका 9 है और यह आपका 10 है तो Yuk तो इस तरह से आपको 10 Wir सिएस बन दे रखें यह देखेंगे आपको जो की कि ट्वैलम का है और यह आपका इस तरह से जाएगा तो उसी तरह से यह जो आपके बार है वह भी आपके फ्रॉआउट लेंगे इस तरह से आप देख सकते हैं जितना स्ट्रक्शर का लेंथ होगा उतना ही आपका यह बार भी जाएगा यह फ्रॉआउट लेंथ आपके जाएंगे यह बार आपके कि आछ है और उसकी जो स्पेर्सेंग है मैं को आपको 200e COMI सेंटर तू सेंटर देराखे यह देखें जुझे 2 कि को इसके उपर सम्ट धुरаб प्रोवैट करने मिच इए इस तरह से आपका इस तरह से हमारा रिखार है यह देखेंगे इस तरह से हम यहां पर रोवाईड कर रहे हैं तो यह हमारा क्या एं? cs2 है, जो आप यह ring देख पा रहे हैं, वह हमारा cs2 है, तो यह इस तरह से आपका यह ring fix हो जाएगा जो कि आपका 12M का बार है और आपका 200M center to center इसकी spacing है तो यह इस तरह से आपको CS2 परिंग देखने को मिलेगा और जो कि आपका throwout length of structure आपको इस तरह से देखने को मिल जाएगा यह इस तरह से throwout length आपका यह आएगा यह throwout length आपको इस तरह से share की देखने को मिल जाएगा clear तो share की में हम सिर्फ दो बार provide कर रहे हैं एक आपका CS1 है जो कि बल्कुल plan bar है 12M का डाया है और 10 numbers में हम provide कर रहे हैं जो कि throwout length आएगा और इसके उपर से हम एक ring provide कर रहे हैं जिसको आप स्टीरफ बोल सकते हैं CS2 वो भी आपका कितने का है आपका यह देखेंगे यह भी आपका 12M का है और जो इसकी spacing है वो कितनी है 200m center to center यह आपका 12m का है और इसकी spacing है वो आपके 200m center to center दे रखी है तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि हम share की में किस तरह से अपने steel bar को link कराते हैं और कौन-कौन से बार आते है ताकि आप इसका VBS बना सकें तो जनाब I hope कि आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो कि हमारा share की क्या होता है इसको drawing में हम कैसे देखते हैं और इसमें steel bar को हम कैसे fix करते हैं जनाब अगर आप इसका VBS सीखने चाहते हैं तो आप मुझे comment बताईए तो मैं आपको बताऊंगा कि हम इसका VBS कैसे बनाते हैं अदर्वाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगाओ तो फ्लीज इसे like करें अपने friends के साथ share करें और आपने अभी तक हमारी YouTube चनल Rainforce को subscribe नहीं किया तो फ्लीज आप इसे subscribe कर लिजे तो इसी तरह से आपको as per need और as per demand quality content मिलता रहेगा thank you so much and see you in a next video